दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोगों के लिए तमिल इंडस्ट्री का एक बेहतरीन crime suspense thriller movie लेके आ गया हूँ। इस मूवी के सेंटर में एक सिंपल सा बैग होता है। आखिर इस बैग के अंदर ऐसा क्या है जो ये सबको चाहिए, ये तो आपको इस वीडियो के अंत में पता चलेगा। और मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि इस मूवी का क्लाइमेक्स आपको बहुत पसंद आएगा। आप बस पेशेंस के साथ इस वीडियो को पूरा देखिए। तो चलो यार, बिना टाइम बर्बाद करते हुए साथ में मिलके इस मूवी को देखते हैं। मूवी की शुरुआत में हम एकाम्बरम नाम का एक बंदे को देखते हैं जो कि एक बिजनेसमैन होता है, पर साथ ही साथ वो मूर्ति चोरी का भी काम करता है। और अभी-अभी वो किसी मंदिर से एक मूर्ति चुराया है और जल्द ही उसे बेचने वाला है। फिर हम कथिर नाम का एक बंदे को देखते हैं जो चेन्नई में ड्राइवर का जॉब करता है। एक दिन वो अपने मम्मी पापा के साथ अपने लिए लड़की देखने जाता है तो उस लड़की का नाम भिजिता है। तो ये दोनों अकेले में एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं और उधर उनकी पेरेंट्स आपस में बात कर रहे होते हैं। तभी बातों ही बातों में भिजिता के पिता को ये पता चल जाता है कि एकाम्बरम के साथ कथिर के पापा का अच्छा संबंध है। तो वो कहते हैं, अरे वो तो एक क्रिमिनल है और हाल ही में एक मर्डर के केस में जेल भी गया था। माफ कीजिएगा पर मैं आपके घर में मेरी बेटी नहीं दे सकता हूँ। अगर कल को कोई छोटा मोटा झगड़ा भी हो गया तो आप तो अपने साथ गुंडे लेके आ जाओगे। तो कथिर के पापा उन्हें समझाने की कोशिश भी करते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, पर भिजिता के पापा कुछ भी नहीं सुनते हैं। झगड़ने की आवाज सुन के कथिर और भिजिता भी यहाँ पे आ जाते हैं। भिजिता की पापा सामने पड़ी हुई थाली को इतने जोर से झटकते हैं कि वो जाके कथिर के पापा को लगता है। ये देख के कथिर को गुस्सा आ जाता है और वो भिजिता के पापा को एक थप्पड़ मार देता है और अपने मम्मी पापा को लेके यहाँ से चला जाता है। फिर कुछ दिन बीत जाते हैं और हम देखते हैं भिजिता अपने पापा को अस्पताल लेके आई हुई है। दरअसल उनके पैर के नस में कुछ प्रॉब्लम है जिसके वजह से वो ठीक से चल फिर नहीं पाते हैं। तो डॉक्टर चेकअप करने के बाद कहते हैं जल्द से जल्द ऑपरेशन करना पड़ेगा वरना दोनों पैर काम करना बंद कर देंगे। तो ऑपरेशन के लिए चालीस हजार रुपए लगेंगे। तो भिजिता पैसे निकालने के लिए एटीएम जाती है, पर एटीएम से पैसे निकलने के बजाय उसकी एटीएम कार्ड एटीएम मशीन के अंदर अटक जाती है। वो ये देख के टेंशन में आ जाती है। फिर ये सीन यहीं पे कट हो जाता है और हम कथिर को देखते हैं। वो एक बस स्टॉप पे खड़े होके बस का इंतजार कर रहा होता है और उसके बाजू में एक आदमी खड़ा हुआ होता है जिसके पास एक बड़ा सा बैग होता है और उस बैग में एक मंकी का पिक्चर होता है। उनके ठीक पीछे एक चोर बैठा हुआ होता है। उसे लगता है कि इस बैग में शायद कोई कीमती चीज होगा, इसीलिए वो उस बैग को छीन के यहाँ से भागने लगता है। तभी हम देखते हैं कथिर उस चोर को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागता है और अंत में वो उस चोर को पकड़ भी लेता है और उससे वो बैग ले लेता है। फिर कथिर बैग लेके वापस उसी बस स्टॉप पे जाता है ताकि जिस आदमी का ये बैग है ये उसे वापस कर सके, पर वो आदमी वहाँ पे नहीं होता है। फिर दूसरी तरफ हम एकाम्बरम को देखते हैं, वो उस चोरी की मूर्ति को एक बैग में डालता है और उसे कथिर के पापा को देता है और कहता है, तुम इसे लेके चेन्नई जाओ और वहाँ पे शेखर नाम का एक बंदा मिलेगा, तुम उसे ये दे देना और बदले में वो तुम्हें पैसे देगा और तुम पैसे लेके वापस आ जाना। कथिर के पापा इस काम के लिए राजी हो जाते हैं। दरअसल कथिर के पापा बहुत ही शांत स्वभाव के होते हैं और एकाम्बरम की वो बहुत इज्जत करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि एकाम्बरम ने जिस बैग में मूर्ति को रखा है उस पे भी मंकी का पिक्चर है। कथिर के पास जो बैग है और ये दोनों बिल्कुल एक जैसे हैं। फिर हम देखते हैं कथिर के पापा बस से चेन्नई के लिए निकल जाते हैं और दूसरी तरफ हम फिर से कथिर को देखते हैं। वो उस बैग को लेके एक पुलिस स्टेशन में जाता है और उन्हें पूरी कहानी बताता है कि कैसे एक चोर ने इसे चोरी करने की कोशिश किया था। तो पुलिस वाला कहता है, ठीक है, तुम इसे यहीं पे रख के चले जाओ, आगे का काम हम देख लेंगे। दोस्तों, यहाँ पे पुलिस वालों का बिहेवियर कुछ ठीक नहीं था। उनकी बातों से ये लग रहा था जैसे कि वो बस फॉर्मेलिटी के लिए ये सब कह रहे हैं। और फिर हम देखते हैं ठीक उसी टाइम विजिता पुलिस स्टेशन आती है। दोस्तों, आपको याद होगा उसकी एटीएम कार्ड एटीएम मशीन के अंदर फंस गया था। तो विजिता उस टाइम डर जाती है और हड़बड़ाहट में एटीएम कार्ड को मशीन से बाहर निकालने के लिए वो अपना हेयर पिन यूज करती है, पर एटीएम कार्ड तो नहीं निकलता है, उल्टा एटीएम मशीन ही खराब हो जाता है। फिर विजिता बैंक जाके उसकी एटीएम कार्ड को लेके शिकायत भी करती है, पर बैंक वाले कहते हैं आज तो सब लोग बिजी हैं, हम आपकी कार्ड को कल निकाल देंगे। पर विजिता को तो अपने पापा के ऑपरेशन के लिए आज ही पैसे चाहिए होते हैं, इसीलिए वो पुलिस स्टेशन आती है इस उम्मीद से कि अगर पुलिस वाले बैंक से कहेंगे तो बैंक वाले आज ही उसके एटीएम कार्ड को मशीन से निकाल देंगे, पर ऐसा कुछ भी नहीं होता है। पुलिस वाले भी उसे कल तक रुकने के लिए कहते हैं। यहाँ पे कथिर विजिता से बात करना चाहता है, पर वो उसके साथ बात नहीं करती है और यहाँ से चली जाती है। दोस्तों, उस बैग में एक ताला लगा हुआ होता है। पुलिस उसे तोड़ के देखना चाहती है कि उसके अंदर क्या है, पर इससे पहले कि वो उसे खोल पाते, ठीक उसी टाइम पुलिस स्टेशन की छत गिर जाती है और इंस्पेक्टर घायल हो जाते हैं। लोग उन्हें तुरंत अस्पताल लेके जाते हैं, पर वो बैग वहीं पे पड़ा रह जाता है। तो कथिर उस बैग को वापस अपने साथ ले जाता है और तभी उसकी नजर विजिता के ऊपर पड़ता है। विजिता जब पुलिस को बता रही थी कि उसे अपने पापा की ऑपरेशन के लिए डिपॉजिट का पहला किस्त भरना था और इसीलिए वो एटीएम से पैसे निकालने गई थी, तब ये बात कथिर ने सुन लिया था। फिर हम देखते हैं कथिर विजिता के पास जाता है और उस दिन के लिए उसे सॉरी कहता है और कहता है तुम्हारे पापा किस अस्पताल में हैं, मुझे उनसे भी सॉरी कहना है। तभी ये सीन यहीं पे कट हो जाता है और हम दूसरी तरफ कथिर के पापा को देखते हैं।
वो चेन्नई पहुंच जाते हैं और हम देखते हैं उन्हें रिसीव करने के लिए वही बंदा आता है जिसका बैग अभी कथिर के पास है। फिर वो बंदा कथिर के पापा को शेखर नाम के एक बंदे के पास ले जाता है। वो उस मूर्ति को अच्छे से देखता है और कहता है, इस मूर्ति के लिए आपको पाँच करोड़ मिलेंगे। दरअसल शेखर इसे खरीद नहीं रहा है, वो बस एक मीडिएटर का काम कर रहा है। वो इसे किसी और को देगा और वो इसे पाँच करोड़ रुपए देगा और वो उसमें से अपना कमीशन काट के बाकी पैसा कथिर के पापा को दे देगा और वो उसे लेके एकाम्बरम को दे देंगे। फिर शेखर कथिर के पापा को कहता है, आप एक दो दिन यहीं पे रुक जाइए, जैसे ही पैसे मिल जाएंगे आप यहाँ से चले जाना। फिर हम उस बैग वाले बंदे को देखते हैं। वो शेखर से कहता है, अगले हफ्ते मेरी बेटी की शादी है, लड़के वाले चार लाख दहेज मांग रहे हैं, अगर मैंने नहीं दिया तो ये शादी टूट जाएगी, प्लीज मेरी मदद कर दो। तो शेखर कहता है, आप टेंशन मत लो, मूर्ति बेचने के बाद हमें जो कमीशन मिलेगा उससे जितना हो पाएगा मैं आपका मदद करूंगा, आप अभी जाओ और मूर्ति दे के पैसे ले आओ। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं कथिर उस बैग की फोटो खींच के उसे फेसबुक पे पोस्ट कर देता है और पोस्ट के साथ अपना नंबर भी दे देता है ताकि अगर इसकी असली मालिक तक ये फोटो पहुंच जाए तो वो इसे कॉल करके बात कर सके। फिर हम देखते हैं कथिर और विजिता की दोस्ती हो जाती है और विजिता उसे माफ कर देती है। फिर कथिर विजिता के साथ अस्पताल जाता है और उस दिन के लिए विजिता के पापा से सॉरी कहता है, पर वो उस बैग को वहीं अस्पताल में ही भूल जाता है। फिर हम देखते हैं थोड़ी देर बाद विजिता भी नीचे आ जाती है और फिर ये दोनों खाना खाने के लिए एक रेस्टोरेंट में जाते हैं। तभी एक औरत अचानक से कथिर के पास आती है और कहती है, शायद आपकी कोई चीज मेरे पास है। फिर वो औरत कथिर को एक मोबाइल फोन देती है और कहती है, इस फोन की वॉलपेपर में आपकी फोटो है, दरअसल ये मुझे रास्ते में पड़ा हुआ मिला था। दोस्तों ये फोन किसी और की नहीं, कथिर के पापा का होता है। कथिर को ये बात बहुत अजीब लगता है कि पापा का फोन यहाँ पे कैसे आया। दरअसल कथिर को ये पता ही नहीं होता है कि उसके पापा एकाम्बरम के काम से चेन्नई आए हुए हैं। फिर जब वो अपनी माँ को कॉल करता है तब जाके उसे पता चलता है कि उसके पापा चेन्नई में हैं। फिर कथिर उसके एक दोस्त को कॉल करता है जो एकाम्बरम के पास काम करता है। वो उसे अपने पापा के बारे में पूछता है तो उसका दोस्त बताता है कि वो एकाम्बरम के काम से चेन्नई में किसी शेखर से मिलने गए हैं। ये सब सुनने के बाद कथिर को बहुत अजीब लगता है और अपने पापा को लेके उसे बहुत चिंता भी होता है। फिर हम देखते हैं कथिर ने जो फेसबुक पे पोस्ट किया था उस पोस्ट को देख के एक बंदा कॉल करता है और कहता है वो बैग उसका है।
दोस्तों, ये एक फेक कॉल था। ये सब उसी चोर का काम था जो उस बैग को उस दिन चुरा रहा था, पर उसे ये पता नहीं था कि वो जिस पीसीओ से कॉल कर रहा था कथिर भी वहीं पास ही था। फिर कथिर उसे देख लेता है और चोर भी यहाँ से भागने लगता है, पर कथिर उसके पीछे भागता है और अंत में उसे फिर से पकड़ लेता है। कथिर उस चोर को पुलिस को देने के बजाय उसके साथ एक डील करता है। वो कहता है, मुझे शेखर नाम के एक बंदे के पास जाना है जो कि दो नंबर का काम करता है। दरअसल उसके पास मेरे पापा हैं। तो चोर कहता है, भाई यहाँ तो बहुत सारे शेखर होंगे, हम तुम्हारे वाले शेखर को कैसे ढूंढेंगे? फिर भी हम देखते हैं चोर कथिर की डील पे राजी हो जाता है और वो लोग शेखर को ढूंढने निकल पड़ते हैं और वो चोर एक दो शेखर के पास लेके भी जाता है, पर ये वो नहीं होते हैं जिन्हें कथिर ढूंढ रहा है। फिर दूसरी तरफ हम देखते हैं आखिरकार कथिर के पापा का फोन उस महिला के पास आया कैसे। दरअसल शेखर ने ही उस मोबाइल को डस्टबिन पे फेंक दिया था और बाद में शायद वो डस्टबिन गिर गया होगा और उसमें से वो मोबाइल बाहर निकल गया होगा और फिर वो मोबाइल उस औरत को मिल गया होगा। दरअसल दोस्तों, शेखर यहाँ पे डबल गेम खेलता है। वो एकाम्बरम को कॉल करके कहता है, भाई आपने जिसे मूर्ति के साथ भेजा था वो अभी तक नहीं पहुंचा है। ये सुनने के बाद एकाम्बरम टेंशन में आ जाता है। वो कथिर के पापा को कॉल भी करता है, पर उनका फोन स्विच ऑफ आता है। फिर हम देखते हैं कथिर के पापा को जब उनका फोन नहीं मिलता है तो वो इसके बारे में शेखर से पूछते हैं। शेखर उसे ढूंढने का नाटक भी करता है और कहता है, घर पे तो कहीं भी नहीं है, शायद आप बाहर कहीं भूल गए होंगे। फिर कथिर के पापा कहते हैं, ठीक है, पर क्या मैं तुम्हारे फोन से एकाम्बरम से एक बार बात कर सकता हूँ? तो शेखर कहता है, आप टेंशन मत लीजिए, मैंने थोड़ी देर पहले ही उनसे बात की है और सब कुछ सही चल रहा है, बस पैसे मिलते ही आप यहाँ से निकल जाना। फिर हम उस बैग वाले बंदे को देखते हैं। वो एक सेठ से उस मूर्ति का पेमेंट लेके आता है, पर उन्होंने आज सिर्फ दो करोड़ रुपए दिए हैं और बाकी के तीन करोड़ कल देंगे। तो शेखर उस पैसों को संभाल के रखता है और उस बैग वाले बंदे को कहता है, आप टेंशन मत लो, कल बाकी के पैसे आने के बाद आपके लिए भी कुछ ना कुछ जुगाड़ कर लूंगा। दूसरी तरफ हम कथिर को देखते हैं। अचानक से उसे एक कॉल आता है तो सामने वाला बंदा गुस्से से कहता है कि ये बैग तेरे पास कैसे आया, ये तो तेरे बाप के पास होना चाहिए था और तेरा बाप किधर है। ये सब सुनने के बाद कथिर यहाँ पे सोच में पड़ जाता है कि आखिर ये बैग है किसका। फिर कथिर को याद आता है वो तो उस बैग को अस्पताल में ही भूल आया है। फिर वो डिसाइड करता है उस बैग को लाने के लिए वो वापस अस्पताल जाएगा। और दूसरी तरफ हम देखते हैं वो बैग अभी अस्पताल में नहीं बल्कि डस्टबिन पे होता है। दरअसल कथिर उस बैग को अस्पताल में छोड़ के आने के बाद विजिता के पापा गुस्से से उसे उठाते हैं और खिड़की से बाहर फेंक देते हैं और वो जाके नीचे डस्टबिन पे गिरता है। पर ये बात विजिता और कथिर को पता नहीं होता है। फिर कथिर लिफ्ट लेके अस्पताल तक आ जाता है। वो बस अस्पताल के अंदर जाने ही वाला होता है, तभी वो एक बंदे से टकरा जाता है और ये बंदा कोई और नहीं, वही बैग वाला बंदा होता है। कथिर उसे देखते ही पहचान लेता है और उसे पूछता है, बता मेरे पापा का बैग तेरे पास कैसे आया? तो वो कहता है, मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है। पर कथिर इतने में नहीं मानता है। वो उस बंदे को बहुत मारता है और फिर वो बंदा सामने पड़ी एक डस्टबिन की तरफ उंगली करता है और हम देखते हैं उस डस्टबिन के नीचे वही Monkey Bag पड़ा हुआ होता है और एक कुत्ता उसे फाड़ दिया है और किसी चीज को वो खा रहा होता है और जमीन पे खून भी पड़े हुए होते हैं। फिर हम एक फ्लैशबैक देखते हैं। शेखर कथिर के पापा से पूछता है, आखिर आप तो अच्छे इंसान लगते हो, तो फिर आप एकाम्बरम के लिए काम क्यों कर रहे हो? तो कथिर के पापा कहते हैं, मैं बचपन में मेंटली डिसेबल था। मम्मी पापा के मरने के बाद भाई बहनों ने अपना अपना हिस्सा तो ले लिया, पर किसी ने भी मुझे नहीं अपनाया। पर उस वक्त एकाम्बरम ने मुझे अपनाया था, इसीलिए मैं आज जो कुछ भी हूँ ये सब उन्हीं के लिए संभव हुआ है। फिर कथिर के पापा कहते हैं, मुझे पता है कि तुम मुझे मारने वाले हो, पर मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि मेरा बेटा भी इसी चेन्नई में रहता है, मुझे उससे आखिरी बार मिल लेने दो, मैं उसे तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं बताऊंगा। तो शेखर कहता है, प्लीज मुझे माफ कर दीजिएगा, आजकल महंगाई इतनी हो गई है कि सिर्फ कमीशन से घर नहीं चलता है। मुझे अपने बच्चों को एक अच्छा भविष्य देना है और इसके लिए मुझे आपको मारना पड़ेगा। फिर शेखर एक बैट से कथिर के पापा के सर पे जोर से मारता है और वो मर जाते हैं। फिर वो एक बंदे की मदद से लाश के टुकड़े टुकड़े करके उसे ठिकाने लगा देता है और वो उनकी कटा हुआ सर को ठिकाने लगाने का काम उस बंदे को देता है जिनकी बेटी की शादी होने वाली है और वो उन्हें सात लाख रुपए भी देता है। वो उस सर को एक थैली में डाल के उसी Monkey Bag में रख के उस बंदे को देते हैं। फिर वो उसे ठिकाने लगाने के लिए निकल जाता है। और जब वो बैग के साथ बस स्टॉप पे खड़ा था, क्योंकि वो दूर जाना चाहता था उस लाश को ठिकाने लगाने के लिए, और ठीक उसी टाइम उसकी बैग चोरी हो जाती है और फिर वो बैग कथिर के पास आ जाता है और वो उसे अपने साथ लेके घूम रहा होता है। उसे ये पता ही नहीं होता है कि उस बैग के अंदर उसके पापा का कटा हुआ सर है। फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं कथिर उस बैग के पास बैठ के जोर जोर से रो रहा होता है। फिर हम वापस से एक फ्लैशबैक देखते हैं। अचानक से एकाम्बरम शेखर से मिलने उसके घर पहुंच जाते हैं। दरअसल एकाम्बरम को पता होता है कि कथिर के पापा ऐसा कर ही नहीं सकते हैं। वो जब शेखर से इसके बारे में पूछते हैं तो वो कहता है, मैं सच बता रहा हूँ भाई, वो बंदा यहाँ पे आया ही नहीं है। तभी एकाम्बरम के साथ जो बंदा होता है वो कथिर का फेसबुक पोस्ट देख लेता है। वो देखता है कि ये वही बैग है जिसके अंदर मूर्ति है। तब वो गुस्से से कथिर को कॉल करता है और उसे धमकी देता है। दोस्तों ये वही सीन था जब कथिर को एक अननोन नंबर से कॉल आया था और वो उसे धमका रहा था और उसे पूछ रहा था कि ये बैग तो तेरे पापा के पास था, तो तेरे पास कैसे आया। फिर हम देखते हैं एक बंदा शेखर से मिलने आता है। दरअसल ये बंदा शेखर को उस मूर्ति के बाकी के तीन करोड़ रुपए देने के लिए आया था। शेखर को पैसा देके वो बंदा यहाँ से चला जाता है। यहाँ पे शेखर पकड़ा जाता है। एकाम्बरम समझ जाता है तो एकाम्बरम उसे गुस्से से मारने लगते हैं और पूछते हैं, बता तूने कथिर के पापा के साथ क्या किया। पर इस फाइट में शेखर का पलड़ा भारी हो जाता है। वो पहले एकाम्बरम के साथ आया हुआ बंदा को मार डालता है और बाद में और बाद में एकाम्बरम के पेट में एक विकेट को घुसा के उसे भी मार डालता है और फिर इन दोनों के लाश को भी ठिकाने लगा देता है। फिर हम प्रेजेंट में देखते हैं अब तक कुछ महीने बीत चुके होते हैं। शेखर ने एक बढ़िया सा फ्लैट खरीदा है और वो वहीं पे रहता है। तभी हम देखते हैं शेखर से मिलने कथिर उसका ड्राइवर बन के आता है। दरअसल शेखर को अपने लिए ड्राइवर चाहिए था, इसीलिए असली ड्राइवर जो यहाँ पे आने वाला था वो उसे पकड़ के उसके जगह खुद आ जाता है। फिर मौका मिलते ही कथिर एक बेड से शेखर के सर पे जोर से मारता है और शेखर यहाँ पे बेहोश हो जाता है। फिर जब उसे होश आता है वो उसे पूछता है, बता तूने मेरे पापा को क्यों मारा, उसने तेरा क्या बिगाड़ा था। तो शेखर बड़ी बेशर्मी से कहता है, मुझे पाँच करोड़ मिल रहे थे, इतने पैसों के लिए मैं तेरा क्या, मैं खुद के पापा को भी मार सकता हूँ। तेरे पापा मरने से पहले तुझसे आखिरी बार मिलना चाहते थे कि ये इच्छा उनकी कभी पूरा नहीं हो सका। दोस्तों यहाँ पे हम शेखर के चेहरे को देख के ये बता सकते हैं कि उसे एक परसेंट का भी रिग्रेट नहीं था। वो कथिर को कहता है, मुझे मारना चाहते हो तो मार डालो। फिर हम देखते हैं कथिर नीचे आता है और नीचे से एक बोरी लेके ऊपर जाता है और कुछ समय बाद वापस उस बोरी के साथ नीचे आ जाता है और यहाँ से चला जाता है। फिर हम कुछ दिन बाद वापस शेखर को देखते हैं, वो अभी भी जिंदा होता है, पर कथिर ने उसके हाथ पैर काट के उसे अपाहिज बना दिया है। अब वो बस ऐसे ही पड़ा रहता है और अब उसकी पत्नी का चक्कर किसी और के साथ चल रहा है। शेखर ये सब होते हुए देखता है पर वो कुछ कर नहीं पाता है, वो बस पड़े पड़े रोता रहता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाता है। अब आप में से कुछ कहोगे, अरे उसके पास तो पाँच करोड़ थे ना, तो वह गरीब कैसे हो गया। इसके बारे में मूवी में कुछ बताया नहीं गया है। यहाँ पे दो चीज हो सकता है, पहला कि शेखर जुए में सारे पैसे हार गया हो और दूसरा कथिर शेखर के हाथ पैर काटने के बाद सारा पैसा भी अपने साथ लेके चला गया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मूवी पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और हाँ, comment करके भी बताना कि आपको ये मूवी कैसा लगा। और जाने से पहले आपके लिए एक अच्छी खबर है कि ये मूवी आपको यूट्यूब पे फ्री में मिल जाएगा और वो भी हिंदी डबिंग के साथ। आप बस Monkey Bag मूवी लिख के सर्च कर देना, आपको यूट्यूब पे ये मूवी मिल जाएगा। और एक बात, अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, बेल आइकन को भी दबाना मत भूलना और बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन को ऑल पे रखना ताकि मैं नेक्स्ट जब भी वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप मेरा एक भी वीडियो मिस नहीं करोगे। तो चलो यार, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं कोई दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।